हर हर महादेव जैवावाविद्धिनाथ लोग कहते हैं कि धलते सुर्ज को अर्ग क्यों दिया जाता है तो भाई अर्ग प्रदान जो होता है वह प्राता काल उगते सुर्ज को और डूबते सुर्ज को छठ में दो अर्ग की प्रदानता है क्योंकि वैज्ञानिक कारण और ध धार्मिक कारण लगा हुआ है, धार्मिक कारण यह है कि संध्या काल में जो ढलते सुर्ज यानि डूबते हुए को अर्ग देते हैं, ढलते सुर्ज के साथ सुर्ज भगवान की किरन पत्युखा और उनकी पत्नी का नाम भी प्रत्युखा है, तो प्रत्युखा जो है वह सुर कालिन अर्ग दिया जाता है अब यहां है कि अर्ग सुर्ज भगवान को देते हैं और खस्टी देवी का नाम होता है तो ब्रम्भा की मानस पुत्री खस्टी है और सुर्ज भगवान की बहन है तो प्रातह कालिन जो हम अर्ग देते हैं वहां और सायं कालिन दोनों अर्ग जो ह आवस्यक है बैज्ञानिक कारण यह है कि जदी आप ढलते सुर्ज को अर्ग देते हैं तो आपके आँख की रोसनी बनी रहती है और आप किसी भी मुसीबत में जदी हैं तो आपका मुसीबत टल जाएगा क्योंकि सुर्ज भगवान संध्या के समय अपनी पत्नी के साथ ढलते हैं और तीसरा कारण यह है कि भाई जो उगता हुआ है उसका तो हम सम्मान करते ही हैं लेकिन जो डूब रहा है परस्थिती वस वह गरीब लाचार बेबस हो रहा है तो उसका भी सम्मान करना चाहिए दोनों तीनों यह परंपरा के चलते ढलते सुर्ज को अर्ग दिया जाता है